इस बार के एग्जाम में थर्टी में थर्टी में ओनली फिफ्टीन स्टूडेंट्स का नाइन्टी परसेंट प्लस नंबर आया, ओनली फिफ्टीन स्टूडेंट्स। बेटा इतना पढ़ाने के बाद, इतना एक्सप्लेनेशन के बाद, इतने लंबे लंबे क्लासेस के बाद आपका बाकी रेस्ट स्टूडेंट का सिक्सटी परसेंट बिलो मार्क्स है या सिक्सटी परसेंट प्लस है, और कुछ बच्चों का तो बहुत कम नंबर। क्यों? वाई? इतना पढ़ाने के बाद एनवायरनमेंट भी सेम है, सेम क्लासेस है, स्कूल में पढ़ाई होती है, इसके पीछे का कारण क्या है? कारण ये है कि आप अपने पेरेंट्स को रेस्पेक्ट नहीं करते। कुछ बच्चों के के पेरेंट्स लगातार कंप्लेन करते हैं कि ये हमारी बातें नहीं मानते। तो आपको एक बात, सिर्फ एक बात आपको याद रखनी है, सुबह उठिए, सुबह उठने के बाद सबसे पहले पेरेंट्स का पैर छुएं, माता पिता को पैर छुएं। जितनी आप में गंदी आदतें हैं वे सारी आदतें धीरे धीरे कर कर निकल जाएंगी। अगर माता पिता को आप पैर छूते हैं, जब भी घर से बाहर जाएं, जब भी घर से बाहर जाएं, पेरेंट्स का पैर छू कर जाएं। प्रातः काल उठी रघुनाथा, मातु पिता गुरु ना वही माथा। मतलब प्रातः काल उठकर भगवान श्री राम पेरेंट्स को, माता पिता को पैर छूते हैं। पैर छूने से सूर्य आपका मजबूत होगा और आपको विद्या आएगी, बहुत ज्यादा विद्या आएगी। मान लिया जाए कोई बच्चा थर्टी परसेंट ले आ रहा है और रेगुलर आपको पेरेंट्स का पैर छुएगा तो धीरे धीरे नंबर उसका इंक्रीज करके फिफ्टी परसेंट तक आएगा, फिफ्टी परसेंट से सिक्सटी परसेंट आएगा, सिक्सटी परसेंट से एटी परसेंट आएगा, ninety percent. The reason is that कि आप जब अपने पेरेंट्स को पैर छूते हैं तो उनका उनका ब्लेसिंग आपके साथ रहता है। और आप में जितनी गंदी आदतें हैं, जैसे लगातार आप फोन यूज करते हैं, लगातार आप फ्रेंड के साथ चैट करते हैं, बातें करते हैं, ये सारी नेगेटिव थिंकिंग, सारे नेगेटिव प्रॉब्लम्स धीरे धीरे आप में से डाइल्यूट होता जाएगा। तो सबसे पहला काम है सुबह उठें, पेरेंट्स का पैर छुएं। जब भी कोचिंग आए, स्कूल जाएं, पेरेंट्स का पैर छुएं, स्कूल से आए पेरेंट्स का पैर छुएं, माता पिता का पैर छुएं। और माता पिता की एक भी बात का अवज्ञा, एक भी बात का, माता पिता के एक भी बात बात की अवहेलना न करें। जो आपके माता पिता बोलते हैं उस बात को अक्षरशः फॉलो करें। इससे आपका बुद्धि का विकास होगा, इससे आपका ब्रेन का डेवलपमेंट होगा।
जितना ज्यादा पेरेंट्स को आप रेस्पेक्ट करते हैं, जितना ज्यादा पेरेंट्स की बात मानते हैं, उतना ही आपके बुद्धि का विकास होगा। क्योंकि पेरेंट्स ही पहला गॉड हैं, पहला ईश्वर, पहला भगवान पेरेंट्स हैं। माता पिता ही पहला भगवान हैं। मंदिर नहीं जाएं, मस्जिद नहीं जाएं, गुरुद्वारा नहीं जाएं, चर्च नहीं जाएं, कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन अगर पेरेंट्स का रिस्पेक्ट नहीं करते, सबसे बड़ा प्रॉब्लम यहीं से स्टार्ट। अगर आप चाहते हैं कि मैथ साइंस में फुल नंबर आए, अगर आप चाहते हैं कि हमारा कैरियर बहुत अच्छा हो, आप चाहते हैं कि आप एक अच्छा स्टूडेंट बने, तो सबसे पहले पेरेंट्स का रिस्पेक्ट करें। जो भी पेरेंट्स बोल दें उसी बात को आप माने। और ऐसा हमने अनुभव भी किया है और कुछ कुछ बच्चों पर इसका हमने रिसर्च भी किया है। कुछ बच्चे बड़े वीक थे, पढ़ने में बहुत ही वीक थे। जब वो हमारे पास आए थे तो मैथ्स का बेसिक ज्ञान नहीं था। Now they are in I I T. अब वो मैथ्स में इतने तेज हो गए, मैथ्स साइंस में इतने तेज हो गए कि वो आई I T और नीट तक क्रैक। तो again I am requesting to all students, please obey the parents. Hundred percent parents की बात को मान लें। उनको सुबह और शाम या जब भी आप घर से बाहर निकलें, एक बार पैर जरूर छुएं। आप देखेंगे आपका मन बहुत शांत हो जाएगा, आप देखेंगे आपका बुद्धि का विकास होगा, आप देखेंगे आपका नंबर में इंप्रूवमेंट होगा। जो बातें हम लाख बार सिखाने के बाद, बहुत बार एक्सप्लेन करने के बाद कुछ बच्चे नहीं सीखते, एकदम नहीं सीखते। तो आप पेरेंट्स को का पैर छुएं और एक लाइन याद रखें जो Ram Charit Manas में लिखा हुआ है, प्रातः काल उठी रघुनाथा, मातु पिता गुरु नाव ही माथा। मतलब भगवान श्री राम प्रातः काल उठकर सबसे पहले माता पिता का पैर छूते हैं। प्रातः काल उठी रघुनाथा, रघुनाथा मातु पिता गुरु नाव ही माथा। तीन लोगों को आप रेस्पेक्ट करें, माता, पिता और गुरु। तो आज का सीख ये है, पहला सीख कि माता पिता का अल्टीमेट रिस्पेक्ट करें। अल्टीमेट रिस्पेक्ट से ही आपका कैरियर में ग्रोथ होगा। जितना ज्यादा रिस्पेक्ट होगा कैरियर उतना ज्यादा ग्रोथ करेगा। तो अगले क्लास में हम सब बच्चों से पूछेंगे, पेरेंट्स से भी पूछेंगे कि क्या ये आपको पैर छुए थे, चाहे लड़का हो लड़की हो, सभी लोग पेरेंट्स का पैर छुए।